तो हेलो फ्रेंड्स कैसे आप सब लोग 2nd class की प्रैक्टिस आइओ आप सब लोगों ने अच्छे से कर लिये अगर आपको straight lines perfectly निकालने आ रहे हैं तब आप 3rd class की प्रैक्टिस शुरू करिए 3rd class में हम चीखने वाले हैं महिंदी में जो सबसे ज्यादा यूज होते हैं उसको कहते हैं हम हमस यह अभी में यह जो हमस निकाल रही हूं वह सबसे छोटे वाले हैं यह एकदम बारिक वाले हैं तो यह इसकी आपको ऐसे ही प्रैक्टिस करनी है एकदम सारे first to end अच्छे से ए बढ़ानी है ठीक है तेको फर्स में और सेकंड में क्या डिफरेंस है सिफ मैंने उसकी हाइट थोड़ी बढ़ाई हुए है बाकी एक ही लाइन में आ रहे है सब छोटे बड़े नहीं होने चाहिए फर्स्ट और सेकंड थर्ड जो निकालोगे वह इससे भी बड़े निकालन है और बहुत सारे ऐसे बेल्क टाइपँ हमको सीखने है आज हम अलग अलग टाइप के हमस वाले छुडिंग वाले डिजाइन जो हर शेप में फिल्ल बहुत माइनर से चेंजेस होते हैं लेकिन दिखते हैं जब हम निकालेंगे तो अभी यह स्पाइरल वाला जो राउंड राउंड है यह किस तरीके से निकालने कि छोटे बड़े छोटे बड़े निकालने हैं यह डिजैन भी फिलर एलिमेंट भरते टाइम बहुत अच्छे ल कि एक दूसरे के ऊपर वह एकदम से बैटे हुए हैं और एकदम राउंड शेप में निकालने हैं बिल्कुल भी गैप नहीं दिखना चाहिए अंदर अब भी नेक्स बॉक्स में हम अलग डिजाइन निकालेंगे बॉक्स में प्रैक्ट्रिस इसलिए करना है आपको एक कि अपर शेप निकाला लिए नहीं तो पिर के के शैप में भी आ आप निकाल सकते हैं बस हमको प्रैक्ट्रिस करना ह्या अलग-अलग अलग टाइप के ठीक है अभी मैं जो प्रैक्स बना रही हूंUSMEN किया है एक सिंगल राउंड है और उस पर मैं tepsk हम बना रही हूं तो यह सारे जो filler elements हैं हमको अभी याद नहीं जब हम ब्राइडल महंदी निकालते हैं तब इतने type की याद नहीं आते हैं इसलिए इसकी practice करने कि यह बहुत सारे types के होते हैं हम अलग-अलग type की जब add करते हैं design में तो वह एक professional महंदी का look देती है कि बहुत सारे अलग-अलग elements हम जब add करते हैं एक ही filler element हम हर जगे यूज करेंगे तो वह एकदम beginner वाली bridal महंदी देखी कि बिल्कुल भी professional वाली bridal महंदी नहीं देखेगे इसलिए हमको अलग-अलग type के filler element सीखने बहुत important है अभी यह एक हो गया दो टाइप के filler element यहां पर सीख लिए है यहां पर गलती क्या होती है कि आप जब यह भरते है न तो बीच में gap रहते है देखो अभी मैं यहां पर निकाल रहा हूं इस तरीके से जो अंदर gap है न वह gap रह जाते हैं आपर दो flower के बीच में जो gap है यहां पर नहीं है यहां पर बॉक्स में जो प्रॉपर डिजाइन बनाई यहां पर एक भी gap नहीं है यहां पर gap जो बनते है न तो बेगिनर्स जब प्रैक्टिस करते हैं तब हो जाते हैं यह वाले gaps यह होने नहीं चाहिए पूरा प्रॉपर फील डिखना चाहिए पूरा बहरा सिखेंगे चलिए next box ready है मेरा इसमें design भरने के लिए आपको एक और tip देती हूं यह जो spiral है पूरा अंदर तक 3-4 round circle बना के spiral अंदर तक गया यह एक type यह दूसरा type की एक ही की लाइन दे इंदर और यह तीसरे में सिर्फ चरह कल बनाए और 4 में डोट बना के उसके ही हंद बना दिया अब यह डोट एक सबसे छोटा थोड़ा बड़ा और सबसे बड़ा डॉर्म बनाते टाइम क्या कि ऐसे महिंदी ऐसे नहीं स्प्रेड नहीं करनी है एक ही जगह बहुत सारी महिंदी प्रेस करनी है इस तरीके से डॉट बनाने है अब यह एक छोटी सी टिप है तो चलिए नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं जो बड़ा सरकल बनाया था तो उसके बैसे पर अभी यह हम अलग टाइप का फिलर एलेमेंट बन बॉक्स पिल करना है कहीं पर भी बॉक्स में खुली जगह नहीं दिखने चाहिए एंट वह बॉक्स फील होना चाहिए शेप कोई भी खुला छोड़ सकते है कि यह हमको शेप की कोई भी साइड तो यह बॉक्स हमारा एक स्टेप है जिसको हमको कम्प्लीट करना है अभी हम आ गए है चोथ है हमारे filler element में तो यहां पर हम filler element किस तरी किसे बनाएंगे एक idea है एक dot बनाएंगे उसके उपर दो layers देंगे और medium size के नहीं sorry medium नहीं है एक छोटे size के हम्स बनाया उसके उपर बड़े वाले हम्स बना के उसको dark किया करने के बाद उसके उपर मैंने एक single layer दे दी यहां पर फिल से एक dot दो layer छोटे वाले हम्स बड़े वाले हम्स उस पर एक thick line और उसके उपर एक single layer यह भी filler element बहुत खुपसरत और बहुत useful है हर एक महंदी में हर एक design में बहुत use होता है यह भी बहुत सुन्दर दिखता है यह filler element एक dark line एक light line ठीक है अब यह fast fast इसको फिल कर देते हूं ताकि आपको बोर ना हो आपको भी इसी तरीके से पूरा box फिल करना है चलिए चलते हैं हमारे fifth filler elements की तरफ क्या करेंगे हम कि वो जो यह spiral बनाया था जिसके अंदर सिर्फ एक ही line हमने circle में एक ही line अंदर की तरफ खी ही sides में feel करेंगे छोटे बड़े बिल्कुल होने चाहिए विच में gap भी नहीं दिखना चाहिए ठीक है अब मैं यह भी fast fast पूरा box feel कर दीती हूं ताकि आपको बोर ना हो चलिए चलते हैं sixth filler element के तरह चलिए चलिए एक और टाइप का circle बताती हूं एक circle बनाना है उसके अंद यह दो टाइप के भी circle use होते हैं तो चलिए यह टाइप के circle को हम हमारे next filler element पे add करते हैं देखिए चोटे बारिक वाले हम्स बना रही हूं दो लेयर के हम्स बना दिये अभी circle बनाया end में dot दिया circle के उसके उपर एक layer बनाई और उसके उपर दो लेयर के बारिक वाले हम्स ब बनाया उसके end को dot दे दिया एक layer बनाया उसके उपर दो बारिक हम्स के layer बना दिये उसके उपर ठीक है चोलो यह भी मैं फटाफट फिल करते दिया अभी next filler element की तरफ चलते हैं देख रहे हैं आप बारिक बारिक सी changes है लेकिन उससे design कितनी change होती है तो filler element बनाएंगे उसमें एक circle के layer अंदर जाके dot बनाया और पहले का कैसे बनाया कि circle बना के end में dot दे दिया अभी जो circle बना रही हूं उसका circle बना के अंदर ले जाके मैं dot दे रही हूं right अभी इसमें फर्क आप ही देखिए दो design में difference है कि नहीं तो यह design एकदम छोटे से difference से change हो गई तो चली यह भी बॉक्स में जल्दी जल्दी से feel कर देती हूं अभी जो next filler element हम बनाएंगे वो थोड़ा सा हटके हैं उसमें हमको कोई भी हम्स या पे spiral circle यूज ने करने है चोटे-चोटे बारिक-बारिक circle यूज करने हैं जिससे कि उसके अंदर gap नहीं दिखना चाहिए ऐसा लगना बहले ही वो प्रॉपर circle भी नहीं दिख रहा है लेकिन space नहीं दिखना चाहिए अंदर अभी यह जो आप बनाओगे ना इस तरीके से तो बीच में पूरा white white space देखेगा मेरे में दिख रहा है क्या नहीं दिख रहा है हर एक जो circle है एक दो circle भी नहीं दिख रहा है वो proper तरी चाहिन ही वेसी है कि ऐसे बिनाना है कि बिल्कुल पीच में gap नहीं दिखना चाहिए वो circle की हर एक side एक दूसरे से attach होनी चाहिए तो आ गया समझ में तो चलिए यह भी मैं fast fast fill कर देती हूं पूरा box हो गया फिर अभी मैं हमारा 9th last वाला filler element आपको दिखा रहे हूं चलिए 9th वाला filler element बनाते हैं तो यहाँ पर हमने यह वाली design second वाली जो single line थी अंदर वो तो निकाली लेकिन यह बहुत सारे जो अंदर अंदर circle है वो वाली एक भी नहीं निकाली अभी तक ना तो चलिए वो वाली design हम ट्राय करते हैं filler element बनाते हैं उसका यह जो जादा अंदर spiral वाली circle थी उसके उपर मैंने छोटे छोटे वाले दो लेयर के हम बना दिये हैं दो लेयर के तो चलिए यह भी मैं fast fast फिल कर देती हूं यह हो गया हमारा 9th filler element तो आपको आज के class सच में अच्छी लगी हो और वीडियो को शेर करिए और चनल को सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक यू टेक केर बाई